Hello friends, tricky mechanical में स्वागत है आपका। इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं रिन्यूएबल एनर्जी का लेक्चर फाइव, जिसके अंदर हम लोग सॉल्व करेंगे कुछ इंजीनियरिंग सर्विसेज में आए हुए क्वेश्चंस को, साथ ही साथ सोलर एनर्जी पे बेस्ड कुछ मैथमेटिकल इक्वेशंस हैं उनको देखेंगे, और इसके साथ हम लोग देखने वाले हैं different type of solar collector. ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो इंजीनियरिंग सर्विसेज के आए हुए क्वेश्चन के साथ। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे होंगे, ये क्वेश्चन इंजीनियरिंग सर्विसेज 2019 का है। तो देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन कह रहा है a good approximation of the measured solar spectrum is made by. ठीक है, तो ऑलरेडी हम लोग ने लेक्चर टू के अंदर फिनिश किया हुआ था कि जो भी हमारा solar radiation का डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसको स्टडी करने के लिए हम लोग जो बेसिक लॉ होता है प्लैंक लॉ, उसका यूज करते हैं। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा बी पार्ट। तो फ्रेंड्स चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। तो देखिए फ्रेंड्स, इस स्लाइड में हम लोग पढ़ने वाले हैं environmental effect on solar radiation. जो solar radiation अर्थ सरफेस पे इंसिडेंट हो रहा होता है तो उस solar radiation में क्या-क्या इन्वायरमेंटल इफेक्ट आ रहे होते हैं, जिसके कारण से जो हमारा रेडिएशन अर्थ सरफेस पे रिसीव हो रहा होता है उसमें क्या चेंजेस आ जाते हैं। ठीक है, तो यही सारी चीज़ों को हम लोग इसमें देखने वाले हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जो फर्स्ट लाइन है वो है solar radiation received on earth surface are non uniform. ठीक है, तो ये हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि जो solar radiation अर्थ सरफेस पे रिसीव हो रहा होता है वो नॉन यूनिफॉर्म होता है। क्यों? बिकॉज ऑफ स्कैटरिंग, रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन। ये तीनों फेनोमेनन हो रहे होते हैं। स्कैटरिंग हो रही होती है सनरेज की, फिर आपका रिफ्लेक्शन फेनोमेनन हो रहा होता है, फिर रिफ्लेक्शन हो रहा होता है। लेकिन अब आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि ये तीनों फेनोमेनन हो क्यों रहे हैं, मतलब रिफ्लेक्शन क्यों हो रहा है, रिफ्लेक्शन क्यों हो रहा है, स्कैटरिंग क्यों हो रहा है? Because of presence of gaseous molecule and dust particle. जो भी हमारे क्लाउड डस्ट हो गए, ठीक है, जो भी डस्ट पार्टिकल हो गए, इनसे क्या होती है, जो सन रे आ रही होती है वो रिफ्लेक्ट करती है, स्कैटर्ड हो जाती है। ठीक है, तो जिसके कारण से जो अर्थ सरफेस पे रेडिएशन पहुंच रहा होता है वो काफी कम होता है in comparison with ideal case. हम लोग आइडियली क्या सोचते हैं कि जो सन से रेडिएशन इमिट हो रहा होगा, सन से जो रे निकल रही हैं वो कंप्लीटली अर्थ सरफेस पे रिसीव हो रही होती है, लेकिन एक्चुअली ये सारी चीज़ें पॉसिबल नहीं होती हैं because of presence of cloud, gaseous molecules, आपके डस्ट पार्टिकल, इन सारी चीज़ों से क्या होता है, जो हमारी सन रे आ रही होती है वो स्ट्राइक कर जाती है। ठीक है, जिसके कारण से जो रेडिएशन हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं, हम चाहते हैं कि सन से पूरा का पूरा जो सन रे निकल रही है वो अर्थ सरफेस पे बिना किसी डिस्टर्बेंस के साथ पहुंचे, लेकिन एक्चुअली में ऐसा नहीं होता है। तो फ्रेंड्स डायग्राम में आप लोग बहुत आसानी से देख पा रहे होंगे, सबसे टॉप पे है हमारा सन, ठीक है, और सबसे बॉटम में है हमारी अर्थ सरफेस, और इनके बीच में प्रेजेंट है हमारे कुछ क्लाउड्स। ठीक है, क्लाउड डस्ट आप बोल सकते हो। तो क्या होगा कि जब सन से रे निकलती है तो कुछ रे जो रहेगी वो अर्थ सरफेस पे डायरेक्टली इंसिडेंट होगी। ठीक है, लेकिन कुछ ऐसी रेज रहेंगी जो क्लाउड डस्ट से स्ट्राइक करेगी, या आप बोल सकते हो सन रे के पाथ में आपका क्लाउड डस्ट आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, क्लाउड डस्ट के आ जाने के कारण जो solar radiation हमको डायरेक्टली अर्थ सरफेस में मिल रहा था वो डायरेक्टली ना मिल करके हमको डिफ्यूज्ड radiation के फॉर्म में मिलेगा, ठीक है, क्योंकि क्लाउड से जो रे आ रही होंगी वो डिफ्यूज्ड होकर के आ रही होंगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स, यही चीज़ मैंने यहाँ लिखी हुई है, earth surface received solar radiation beam radiation के फॉर्म में जो डायरेक्टली आ रहा है, जिसको हम लोग beam radiation बोल रहे हैं, और diffuse radiation के फॉर्म में, इन्हीं दो फॉर्म में आपके पास solar radiation आ रहा होगा अर्थ सरफेस पे, ठीक है। तो टोटल अगर आपसे पूछा जाए कि टोटल इंसिडेंट कितना होगा रेडिएशन का, तो आप बहुत आसानी से बता सकते हो I B plus I D. B का मतलब हो गया beam radiation और डी का मतलब हो गया diffuse radiation, ठीक है, और I T represent कर रहे हैं फॉर टोटल इंसिडेंट रेडिएशन। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। तो देखिए फ्रेंड्स, लास्ट स्लाइड में हम लोग ने जो चीज़ों को सीखा है वही मैंने यहाँ पे रिप्रेजेंट किया हुआ है। सबसे पहले beam radiation, beam radiation को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं आईबी से, ठीक है। तो देखिए इसकी डेफिनेशन क्या है, solar radiation on earth surface in line with the sun, या आप बोल सकते हो सोर्स, ठीक है। तो वो solar radiation जो कि सन से डायरेक्टली इन लाइन हो रही है अर्थ सरफेस पे, उसको हम लोग बोल रहे हैं beam radiation, ठीक है, और इसको आईबी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सिमिलरली दूसरा जो रेडिएशन था वो था हमारा diffuse radiation. तो देखिए diffuse radiation को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं आई सबस्क्रिप्ट डी, डी का मतलब हो गया डिफ्यूज, आई का मतलब हो गया रेडिएशन, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए इसकी क्या डेफिनेशन है, solar radiation received on earth surface after getting scattered because of atmosphere, ठीक है। जो एटमॉस्फेयर था, जो भी हमारे क्लाउड डस्ट थे, जो भी हमारे डस्ट पार्टिकल थे, गैसेस थी, उनकी वजह से solar radiation क्या हो रहा था, वो अर्थ सरफेस पे डायरेक्टली नहीं पहुँच पा रहा था, वो स्कैटर्ड हो जा रहा था, ठीक है। तो ऐसे रेडिएशन को हम बोलेंगे diffuse radiation, ठीक है। सिमिलरली अगर बात की जाए कि टोटल कितना अर्थ सरफेस पे रेडिएशन हमारा रिसीव हो रहा है, तो आप सिंपली दोनों को समेशन कर दोगे तो आपको मिल जाएगा टोटल अमाउंट। क्या हो जाएगा, I subscript B plus I subscript D, और टोटल को हम लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं आई सबस्क्रिप्ट टी से। तो फ्रेंड्स I think सारी चीजें क्लियर हैं, चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। तो देखिए फ्रेंड्स, इस स्लाइड में हम लोग बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट मैथमेटिकल टर्म्स की जो कि हमारे solar radiation में यूज होने वाले हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स जैसा कि हम लोग ने लास्ट वीडियो के अंदर देखा था कि collector प्लेट हम लोग यूज कर रहे थे for receiving the solar radiation, ठीक है। जो भी हमारे collector पे सन की रेडिएशन आ रही थी उसको रिसीव करने के लिए हमने क्या किया था, एक collector प्लेट को लगाया था। उस collector प्लेट में कुछ हमने बाइंडर का यूज किया था for attaching the riser tube, ठीक है। राइजर ट्यूब और collector के बीच में हम एक बाइंडर लगाते थे सो that क्या हो कि जो हमारी collector प्लेट है वो राइजर ट्यूब के साथ इजीली कनेक्ट हो सके for transferring the thermal energy that is received on collector plate, ठीक है। जो भी collector प्लेट पे हमारी थर्मल एनर्जी रिसीव हो रही है उसको हम लोग राइजर ट्यूब के अंदर जो लिक्विड फ्लो कर रहा है उसमें ट्रांसफर कर सकें, ठीक है। तो फ्रेंड्स अब आप लोग राइट हैंड साइड टॉप पे आ जाओ। Ideally collector plate received solar radiation must equal to heat supplied to the fluid present inside the riser tube. ठीक है, तो फ्रेंड्स इस पर्टिकुलर सेंटेंस का मतलब क्या है कि आइडली हम क्या चाहते हैं कि collector प्लेट में जितनी भी हीट रिसीव हुई है, जितनी भी हीट हमारी collector प्लेट रिसीव कर रहा है, वो सारी की सारी हीट को हम लोग राइजर ट्यूब के अंदर जो लिक्विड फ्लो कर रहा होता है उसमें ट्रांसफ़र कर सकें। ठीक है, आइडली हम यही चाहते हैं। लेकिन प्रैक्टिकल आप बात करोगे तो प्रैक्टिकली क्या होगा कि कुछ ना कुछ आपके लॉसेस डेफिनेटली होंगे। ठीक है, कुछ लॉसेस होंगे जिसके कारण से क्या होगा, जो collector प्लेट पे हमको हीट मिल रही होती है वो पूरी तरीके से ट्रांसफ़र नहीं हो पा रही होती है उस फ्लूइड के अंदर जो कि राइजर ट्यूब में फ्लो कर रहा होता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स लेट से जो solar radiation हमारा collector प्लेट पे रिसीव हो रहा है वो है I T, I subscript T. ठीक है, और I T किसके इक्वल था, वो था हमारा I B plus I D. ठीक है, beam radiation plus diffuse radiation के इक्वल था। ये ऑलरेडी हमने देखा हुआ है, क्योंकि जो ये solar radiation आ रहा होगा वो आपका क्या होता है, सोलर फ्लक्स होता है, या आप बोल सकते हो वाट पर मीटर स्क्वायर में होता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स जो भी हमारा सन से सोलर फ्लक्स आ रहा है इसको हम लोग रिसीव कर रहे हैं collector प्लेट पे। ठीक है, तो collector प्लेट का भी कुछ ना कुछ एरिया होगा जिसके ऊपर हम लोग इस solar radiation को रिसीव कर रहे हैं। तो लेट से उसका एरिया है एटी। ठीक है, तो एरिया ऑफ collector प्लेट है एटी। ठीक है, तो फ्रेंड्स जो हमारा टोटल सोलर फ्लक्स आ रहा था वो था हमारा वाट पर मीटर स्क्वायर में। सिमिलरली जो हमारा collector प्लेट है उसका एरिया हो गया 80। तो आप लोग यहाँ से total solar energy in watt calculate कर सकते हो, वो क्या हो जाएगा I T into eighty. ठीक है, तो फ्रेंड्स ये जो हमको टोटल solar radiation एनर्जी मिली I T into eighty, ये एनर्जी आपकी collector प्लेट पे रिसीव हुई, लेकिन एक्चुअल कंडीशन में क्या होगा, ये कंप्लीट एनर्जी आपकी ट्रांसफर नहीं हो पा रही होती है राइजर ट्यूब के लिक्विड के अंदर। क्यों नहीं हो पा रही होती है? क्योंकि यहाँ पे आपके डिफरेंट काइंड ऑफ लॉसेस हो जाते हैं, जो भी आपके कंडक्शन हीट लॉस हो गया, कन्वेक्शन हीट लॉस हो गया, इस फॉर्म में आपके कुछ ना कुछ लॉसेस हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोग बहुत आसानी से कह सकते हो कि collector प्लेट पे जो भी हमारा solar radiation रिसीव हो रहा है उसका कुछ परसेंट ही राइजर ट्यूब के लिक्विड फ्लो में ट्रांसफर हो पा रहा होता है। ठीक है, तो अगर मैं आपको collector की एफिशिएंसी दे दूं, ठीक है, collector प्लेट की अगर मैं आपको एफिशिएंसी दे दूं, तो क्या आप लोग कैलकुलेट कर सकते हो कि कितनी हीट लिक्विड फ्लो में ट्रांसफर हो रही होगी, राइजर ट्यूब में जो लिक्विड फ्लो हो रहा है उसमें कितनी हीट ट्रांसफर हो रही होगी। तो फ्रेंड्स लेट से जो हमारी collector की एफिशिएंसी है वो है ईटा सी। ठीक है, तो ईटा सी अगर आपको पता है तो वहाँ से आप बता सकते हो कि collector प्लेट से प्रैक्टिकली कितनी यूजेबल हीट जो है वो ट्रांसफर हो रही होगी। तो वो होगी आपकी I T into A T into eta C. तो फ्रेंड्स I T हो गया हमारा I B plus I D, टी का मतलब टोटल, बी का मतलब बीम और डी का मतलब हो गया डिफ्यूज्ड, ठीक है। I T into A T, A T हो गया आपका area of collector plate into eta C हो गया आपका collector प्लेट की एफिशिएंसी, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये तो हमारी हीट हुई जो कि ट्रांसफर हो रही थी राइजर ट्यूब में, या आप बोल सकते हो राइजर ट्यूब के लिक्विड फ्लो में। तो फ्रेंड्स अब आप लोग मुझे बताओ कि जो हमारा राइजर ट्यूब के अंदर लिक्विड फ्लो हो रहा है उसमें जब एनर्जी ट्रांसफर हो रही होगी with the help of collector plate, तो उस एनर्जी का इफेक्ट हम लोग कैसे देख पाएंगे? तो आप बहुत आसानी से बता सकते हो कि जो भी हमारा लिक्विड है उसका कुछ ना कुछ एक इनिशियल टेम्परेचर टी आई होगा। जब उसमें सेंसिबल हीट के फॉर्म में एनर्जी ऐड होगी, या आप बोल सकते हो जो भी हमारी एनर्जी ऐड हो रही होगी, तो इसके कारण क्या होगा, जो हमारा एग्जिट टेम्परेचर होगा वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो लेट्स से एग्जिट टेम्परेचर हो गया हमारा टी नॉट, ठीक है। तो अब आप मुझे बताओ कि heat transfer inside the riser tube कितनी हो रही होगी लिक्विड फ्लो में। तो आप बता सकते हो mass flow rate of fluid into C P into T naught minus T I, यानी जो हमारा टेम्परेचर डिफरेंस है वो, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोग बहुत आसानी से कह सकते हो कि जो भी हमारी यूजेबल हीट होगी या जो भी हमारी यूजफुल हीट होगी वो क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी आपकी efficiency of collector into I T into A T, ठीक है। और ये किसके इक्वल हो जाएगी, जो भी हमारा टेम्परेचर राइज हो रहा है लिक्विड फ्लो में, तो वो क्या हो जाएगा, mass flow rate of fluid into C P into T naught minus T I. और फ्रेंड्स लेट से अगर आपको collector की एफिशिएंसी नहीं गिवन है तो वहां पे आपको वन लेना है या बोल सकते हो हंड्रेड परसेंट, ठीक है। जो भी हमारी collector प्लेट पे solar radiation आ रही है वो कंप्लीटली ट्रांसफर हो जा रही होगी फ्लूइड फ्लो के अंदर, ठीक है। तो फ्रेंड्स चलिए कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं जो कि इंजीनियरिंग सर्विसेज में आए हुए हैं। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग इस स्लाइड में देख पा रहे होगे, ये इंजीनियरिंग सर्विसेज दो हज़ार बीस का क्वेश्चन है। तो देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन कह रहा है a flat plate collector is 150 centimetre wide and 180 centimetre high and is oriented such that it is perpendicular to the sun ray, ठीक है। Its active area is 90% of the panel size, ठीक है। स्टार्टिंग में आपको पैनल साइज दे दिया है 150 सेंटीमीटर वाइड एंड 180 सेंटीमीटर हाई, ठीक है। और साथ ही साथ इसकी एफिशिएंसी दे दिया है 90%। तो यहाँ से आप लोग जो एक्चुअल टोटल ट्रांसफर एरिया होगा वो निकाल सकते हो, ठीक है, बहुत आसानी से। वो हो जाएगा आपका 1.5 इंटू one point eight into point nine, ठीक है। हमने मीटर में कन्वर्ट कर लिया है 150 को 1.5 मीटर इंटू 1.8 मीटर हाई, तो यहाँ से एरिया हो गया। और क्योंकि इसका सिर्फ 90% है जो कि इफेक्टिव है तो इंटू पॉइंट नाइन, तो यहाँ से आप लोग देख सकते हो जो हमारा एरिया निकल के आ जाएगा इफेक्टिव वो हो जाएगा point nine into eighty. Eighty क्या है हमारा 1.5 इंटू वन पॉइंट एट, ठीक है। तो फाइनली आप देख सकते हो जो हमारा एक्चुअल collector एरिया आ जाएगा वो हो जाएगा point nine into two point seven, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन आगे क्या कह रहा है, if it is in a location that receives solar insolation of 1000 watt per metre square peak, ठीक है, the peak power delivered to the area of the collector will be.
ठीक है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि जो एक आपका स्पेसिफिक एरिया है जहाँ पे सोलर इंसुलेशन आ रहा है, या आप बोल सकते हो जो भी सोलर फ्लक्स आ रहा है उसकी वैल्यू है 1000 वाट पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि पीक पावर कितनी डिलीवर होगी इस पर्टिकुलर collector एरिया से, ठीक है। तो फ्रेंड्स हम लोग ने collector का जो इफेक्टिव एरिया है वो ऑलरेडी कैलकुलेट कर लिया है, वो है हमारा point nine into two point seven. Similarly friends आपको क्वेश्चन में ऑलरेडी सोलर फ्लक्स की वैल्यू गिवन है, वो है हमारी 1000 वाट पर मीटर स्क्वायर। अब इस सोलर फ्लक्स के साथ हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे इफेक्टिव एरिया को, तो हमको peak power particular collector area से जो डिलीवर हो रही होगी वो हमें मिल जाएगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स जब हम लोग पीक पावर डिलीवर्ड कैलकुलेट करेंगे तो उसकी वैल्यू निकल के आ जाएगी 2430, ठीक है। फॉर्मूला आप देख सकते हो I T into A T into eta C, ठीक है। और जब आप देखोगे तो ऑप्शन में आपको किलोवाट में गिवन है, तो आप देख सकते हो 2.43 किलोवाट इसका आंसर हो जाएगा। और फ्रेंड्स यही एनर्जी आपकी ट्रांसफर हो रही होगी फ्लूइड में जो कि फ्लो कर रहा है ट्यूब से, ठीक है। ट्यूब के अंदर जो भी लिक्विड फ्लो कर रहा होगा उसमें यही अमाउंट ऑफ हीट ट्रांसफर हो रही होगी। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा 2.43 किलोवाट बी पार्ट, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में जो कि हमारा इंजीनियरिंग सर्विसेज 2019 का क्वेश्चन है। तो देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन कह रहा है A PV cell is illuminated with irradiance E of 1000 watt per meter square. If the cell is 100 mm cross 100 mm in size and produces 3 ampere at 0.5 volt at the maximum power point, the conversion efficiency will be. तो देखिए फ्रेंड्स अभी तक हम लोग ने पीवी सेल के बारे में नहीं पढ़ा है, आने वाले वीडियोस में हम लोग इसके बारे में पढ़ेंगे, लेकिन मैं ये क्वेश्चन आपको यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इसलिए करवा रहा हूँ क्योंकि इंजीनियरिंग सर्विसेज या बाकी एग्जाम के अंदर भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं जिनको आपको सॉल्व करने के लिए बहुत ज़्यादा नॉलेज की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ लॉजिक से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन उनमें से एक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको कन्वर्जन एफिशिएंसी पूछा जा रहा है, ठीक है। और यहाँ पे आपको जो डेटा गिवन है, एक आपको इरेडियंस ई की वैल्यू गिवन है thousand watt per metre square. Similarly जो आपका पीवी सेल का एरिया है वो भी गिवन है आपको hundred M M cross hundred M M, ठीक है। तो यहाँ से आप क्या करोगे, टोटल एनर्जी what में निकाल सकते हो। कैसे, जो आपका एरिया गिवन है उसको जब हम लोग इरेडियंस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमको यहाँ पे जो टोटल एनर्जी what में है वो मिल जाएगी, ठीक है। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे निकाला हुआ है total solar energy in watt, E into area किया तो वो आ जाएगी आपकी टेन what, ठीक है। सिमिलरली फ्रेंड्स आप लोग क्वेश्चन में देख पा रहे होगे आपसे कन्वर्जन एफिशिएंसी पूछा जा रहा है। एफिशिएंसी के बारे में हम लोग ऑलरेडी जानते हैं, किसी चीज़ का कंपेरिजन करने के लिए हम लोग एफिशिएंसी का यूज करते हैं, ठीक है। जो भी हमारा एक्चुअल ट्रांसफर हो सकता है और जो हमारा मैक्सिमम पॉसिबल होता है, सेम चीज़ यहाँ पे भी पूछी जा रही होगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग ने एक एनर्जी को ऑलरेडी कैलकुलेट कर लिया है, और दूसरी एनर्जी को हम लोग यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे? यहाँ पे देखिए आपको वोल्टेज और करंट की वैल्यू गिवन है, तो हमको मालूम है जो पावर होती है वो होती है वोल्टेज इंटू करंट। तो फ्रेंड्स वोल्टेज की वैल्यू गिवन है 0.5, सिमिलरली करंट की वैल्यू गिवन है 3 एम्पियर। जब हम इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको मिलेगा 1.5 वाट, ठीक है। तो दो एनर्जी आपको मिल गई, एक है आपका 1.5 वाट और एक है आपका 10 वाट, ठीक है। तो एफिशिएंसी आपका क्या होगा, हमेशा लेस देन 1 रहेगा। तो 1.5 में जब आप 10 को डिवाइड कर दोगे, दोनों वाट है कैंसिल हो जाएंगे, तो आपको मिल जाएगा 0.15 यानी 15%। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ए पार्ट। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे इस क्वेश्चन को सिर्फ और सिर्फ इसलिए सॉल्व करवा रहा हूँ क्योंकि हर साल पेपर में एक ना एक क्वेश्चन ऐसा आता है जो सिर्फ आप यूनिट बैलेंस से सॉल्व कर सकते हैं, आपको कोई भी बैकग्राउंड नॉलेज की होना जरूरी नहीं है, ठीक है। सिमिलरली फ्रेंड्स, इंजीनियरिंग सर्विसेज 2020 के अंदर भी एक क्वेश्चन आया था जो सिर्फ और सिर्फ यूनिट बैलेंस से आप सॉल्व कर सकते थे, और वो क्वेश्चन बेसिकली विंड एनर्जी का था, लेकिन आपको विंड एनर्जी के बारे में बैकग्राउंड नॉलेज अगर नहीं भी है तो भी आप वो क्वेश्चन आराम से सॉल्व कर सकते थे। उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे जब हम लोग विंड एनर्जी कवर करेंगे, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। तो देखिए फ्रेंड्स, इस स्लाइड में हम लोग solar collector और इसके क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप देखिए solar collector किस लिए यूज करते हैं हम लोग। Solar collector are used to collect the solar energy and convert this energy into thermal energy by absorbing them, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, जो भी हमारे पास सोलर एनर्जी आ रही होती है उस एनर्जी को हम लोग एब्जॉर्ब करेंगे और उसको थर्मल एनर्जी में कन्वर्ट करेंगे। And this thermal energy further is used for heating a collector fluid such as water, oil और एयर, ठीक है। तो जो थर्मल एनर्जी हम लोग ने कन्वर्ट किया था फ्रॉम the solar energy, उस थर्मल एनर्जी को हम लोग यूज कर रहे हैं हीटिंग the collector fluid, ठीक है। जो भी हमारे collector के अंदर, जो भी हमारी ट्यूब्स के अंदर फ्लूइड फ्लो कर रहा था, उसकी हीटिंग के लिए हम लोग यहाँ पे यूज करने वाले हैं, ठीक है। और फ्रेंड्स फ्लूइड आपका वाटर हो सकता है, ऑयल हो सकता है या फिर एयर हो सकती है, ठीक है। अब देखिए एक इंपॉर्टेंट नोट है, solar collector surface is design for, जो भी हमारी solar collector की सरफेस होगी उसको हम लोग हाई एब्जॉर्प्शन और लो एमिशन के लिए डिजाइन करते हैं, ठीक है। ये बेसिकली जो भी हमारा एब्जॉर्प्शन हाई क्यों होना चाहिए, एमिशन लो क्यों होना चाहिए, इसके बारे में हम लोग ने ऑलरेडी लास्ट वीडियो के अंदर ठीक से समझा हुआ है, ठीक। अब बात करते हैं solar collector के क्लासिफिकेशन की। तो बेसिकली आपके दो टाइप का क्लासिफिकेशन यहाँ पे देखते हैं हम लोग जो हमारे कोर्स के अंदर है। पहला है नॉन कंसंट्रेटिंग या आप बोल सकते हो नॉन फोकसिंग टाइप, और दूसरा टाइप हो गया हमारा कंसंट्रेटिंग और फोकसिंग टाइप, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं नॉन कंसंट्रेटिंग या आप बोल सकते हो नॉन फोकसिंग टाइप की। तो इसके अंदर आपका एक केस है flat plate collector, ठीक है, फ्लैट प्लेट टाइप collector. और जो अभी तक हम लोग ने collector के बारे में पढ़ा है, जो हम लोग ने लास्ट वीडियो के अंदर देखा था, वो बेसिकली flat plate collector ही है, ठीक है। और दूसरा जो टाइप है वो है हमारा कंसंट्रेटिंग और फोकसिंग टाइप। तो इसका भी फर्दर दो टाइप का क्लासिफिकेशन हो गया, point focus, line focus, ठीक है। और इस पॉइंट और लाइन फोकस के अंदर पाँच डिफरेंट टाइप आते हैं। पहला हो गया आपका पैराबोलिक ट्रफ collector, दूसरा हो गया mirror strip collector, similarly third हो गया आपका फ्रेस्नल लेंस collector, फोर्थ हो गया कंपाउंड पैराबोलिक कंसंट्रेटर और लास्ट है हमारा flat plate with adjustable mirror, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, इन्हीं सारी चीज़ों के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं नॉन कंसंट्रेटिंग और नॉन फोकसिंग टाइप का collector, जिसके अंदर हम लोग flat plate टाइप collector को पढ़ने जा रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो के अंदर हम लोग ने इस पर्टिकुलर डायग्राम के बारे में बहुत अच्छे से समझा हुआ है, ठीक है। तो यही हमारा है फ्लैट प्लेट टाइप collector, ठीक है। ये आप देख सकते हो, मैंने यहाँ पे सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से डिटेल में समझाया हुआ था लास्ट वीडियो के अंदर। तो चलिए फ्रेंड्स, अब और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें इस पर्टिकुलर केस के बारे में, flat plate collector टाइप के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले ये जान लेते हैं कि इस पर्टिकुलर टाइप के solar collector का नाम नॉन फोकसिंग या नॉन कंसंट्रेटिंग क्यों रखा गया। तो होता क्या है, यहाँ पे देखिए मैंने रीजन लिखा हुआ है, area of collector to grasp the solar radiation equal to area of absorber plate, ठीक है। तो जो हमारा collector यहाँ पे डिजाइन किया जाता है टू एब्जॉर्ब या बोल सकते हो to grasp the solar radiation, वो एग्जैक्टली सेम होता है जो हमारा एब्जॉर्बर प्लेट का एरिया होता है, ठीक है। तो collector प्लेट का जो एरिया रहेगा वो एग्जैक्टली सेम रहेगा जो हमारा एब्जॉर्बर प्लेट का रहता है, ठीक है। किसी भी टाइप का कंसंट्रेशन यहाँ पे नहीं किया जाता है। देखिए कंसंट्रेशन का मतलब क्या, पहले ये समझिए। तो आप लोग लेफ्ट हैंड साइड में आप देख पा रहे होगे, तो फ्रेंड्स इस डायग्राम में देख पा रहे होगे सबसे नीचे में है आपका पेपर, एक्चुअली में प्लेट लिखा है, आप इसको पेपर कर लो, ठीक है। और उसके जस्ट ऊपर में आपको लेंस दिख रहा होगा और सबसे टॉप पे है हमारा सन। तो सन रे जब आ रही होती हैं तो हम क्या करेंगे, लेंस की हेल्प से उस सन रे को कंसंट्रेट करेंगे, फोकस करेंगे उस पेपर के पर्टिकुलर पॉइंट पे, ठीक है। ये हम लोग ने ऑलरेडी चाइल्डहुड में ये सारी चीज़ों को परफॉर्म किया हुआ है, जो भी हम लोग फायर जनरेट करते थे पेपर पे, वही चीज़ है। तो सेम चीज़ यहाँ पे भी हैपन हो रही होती है जब हम लोग फोकसिंग नॉन फोकसिंग टाइप को डिफाइन कर रहे हैं। फोकसिंग के अंदर क्या करेंगे, हम लोग solar radiation को कंसंट्रेट करेंगे एक पर्टिकुलर एरिया पे, ठीक है। सिमिलरली नॉन फोकसिंग में क्या कर रहे हैं, हम लोग किसी भी टाइप का इस टाइप में अरेंजमेंट नहीं लगा रहे हैं। जैसे यहाँ हमने लेंस लगा दिया कंसंट्रेट करने के लिए, वैसा कुछ नहीं करने वाले। जो भी रेडिएशन है वो डायरेक्टली आके पेपर पे गिर रही होंगी, ठीक है। तो होगा क्या, जब डायरेक्टली आके गिर रही हैं तो कंसंट्रेट नहीं होंगी, कंसंट्रेट नहीं होगी तो एक पर्टिकुलर एरिया में उतनी हीट जनरेट नहीं हो सकती जो हमारी लेंस की हेल्प से जनरेट हो सकती थी, ठीक है। तो फ्रेंड्स आई थिंक आपको नॉन फोकसिंग का मतलब समझ में आ गया होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप लोग डायग्राम देख पा रहे होगे, ये एग्जैक्टली सेम है जो हम लोग ने लास्ट स्लाइड में देखा था, ठीक है। और यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो हमारा राइजर ट्यूब में फ्लूइड फ्लो कर रहा होगा उसका एग्जिट टेम्परेचर जो मैक्सिमम जा सकता है वो 100 डिग्री के अप्रॉक्स जा सकता है, ठीक है। तो ये एक इसकी लिमिटेशन है, इस चीज़ को याद रखिएगा। सिमिलरली फ्रेंड्स आप लोग लेफ्ट हैंड साइड में आ जाओ, यहाँ पे मैंने ढेर सारे पॉइंट लिखे हैं, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
तो देखिए सबसे पहला जो पॉइंट है वो ये है कि इस केस में जो हमारी प्लेट एफिशिएंसी निकल के आती है वो 25% रहती है थ्योरेटिकल केस में, ठीक है। जो भी हमारी थ्योरेटिकल एफिशिएंसी होती है जो हम लोग कैलकुलेट करते हैं ऑन पेपर, उसका सिर्फ 25% एक्चुअल कंडीशन में प्लेट की एफिशिएंसी निकलती है। सिमिलरली हैवी इन वेट, इस पर्टिकुलर टाइप के अरेंजमेंट के अंदर जो हमारा वेट होता है वो काफ़ी हाई होता है in comparison with other cases, ठीक है। जो भी हमारे नेक्स्ट अपकमिंग केस आएंगे उनके कंपेरिजन में यहाँ पे जो वेट निकल के आता है वो काफ़ी हैवी होता है, ठीक है। कंसंट्रेशन रेशियो की बात की जाए तो वो 1 होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो collector की एफिशिएंसी है और जो हमारी एब्जॉर्बर प्लेट का एरिया है वो एग्जैक्टली सेम है, area of collector equal to area of absorber plate, ठीक है। यहाँ पे हमने किसी भी टाइप का फोकस करने की कोशिश नहीं की है, किसी भी टाइप के लेंस या इस पर्टिकुलर टाइप के अरेंजमेंट का यूज नहीं किया है, सो that हम लोग solar radiation को किसी एक पर्टिकुलर एरिया में कंसंट्रेट कर सकें, ठीक है। सिमिलरली फ्रेंड्स, जो राइजर ट्यूब के अंदर फ्लूइड फ्लो कर रहा है उसमें जो एग्जिट टेम्परेचर होगा फ्लूइड का वो मैक्सिमम 100 डिग्री सेल्सियस तक जा सकता है, ठीक है। ये हम लोग ने ऑलरेडी देखा है। तो इसके कारण क्या होगा, जो इस पर्टिकुलर टाइप का अरेंजमेंट होगा उसका यूज हम लोग लो टेम्परेचर एप्लीकेशन में कर सकते हैं, ठीक है। बात की जाए इसके एप्लीकेशन एरिया की तो आप लोग देख सकते हो इसका यूज करते हैं हम लोग सोलर वाटर हीटिंग में, स्पेस हीटिंग एंड कूलिंग में, similarly low temperature power generation में, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो एप्लीकेशन वाला एरिया है, solar water heating, space heating क्या होता है, स्पेस कूलिंग क्या होता है, तो इनके बारे में आपको आइडिया होना बहुत ज़रूरी है। कई बार क्वेश्चन इन पर्टिकुलर टॉपिक से भी आ जाते हैं, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। तो देखिए इस स्लाइड में हम लोग बात करने वाले हैं फोकसिंग टाइप और कंसंट्रेटिंग टाइप collector की, ठीक है। तो लास्ट स्लाइड में हम लोग ने देखा था नॉन फोकसिंग, नॉन कंसंट्रेटिंग, लेकिन यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, जो solar radiation आ रहा है उसको कंसंट्रेट कर रहे हैं। जस्ट लाइक जो हमारा लेंस वाला था, लेंस के अंदर हम क्या कर रहे थे, with the help of lens हम लोग solar radiation को कंसंट्रेट कर रहे थे एक पर्टिकुलर पॉइंट में, एक पर्टिकुलर एरिया पे, ठीक है। तो देखिए ये चीज़ मैंने लिखी है इसके बारे में। In these collectors the area of the collector is kept less than the aperture through which the radiation passes to concentrate the solar flux and has high concentration ratio. तो एग्जैक्टली सेम चीज़ लिखी हुई है यहाँ पे हम लोग एपर्चर का यूज करके जो solar radiation आ रहा है उसको कंसंट्रेट करते हैं एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, या बोल सकते हो एक पर्टिकुलर लाइन में, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो नीचे में डायग्राम आप देख पा रहे होगे, इस पर्टिकुलर चीज़ के बारे में हम लोग ने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है जब हम लोग ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में थे, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या है कि जो भी लाइट रे पैरेलल आ रही होती हैं वो डेफिनेटली एक फिक्स पॉइंट से पास होंगी। उस पर्टिकुलर फिक्स पॉइंट को हम लोग बोलते थे फोकल पॉइंट, ठीक है। तो सेम एग्जैक्टली सेम कंसेप्ट हम लोग इस फोकसिंग टाइप या बोल सकते हो इस कंसंट्रेटिंग टाइप collector के अंदर यूज करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा कि हम लोग solar radiation को एक पर्टिकुलर पॉइंट या लाइन पे हम लोग फोकस करेंगे with the help of reflector या बोल सकते हो with the help of concentrator, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी आती हैं, पहला हो गया लाइन फोकस, दूसरा हो गया पॉइंट फोकस।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये दोनों जो पॉसिबिलिटी है वो डिपेंड करेंगी कि हम लोग ने किस टाइप का अरेंजमेंट लगाया है। हम लोग ने पैराबोलिक टाइप का रिफ्लेक्टर लगाया है या फिर हमने पैराबोलाइड टाइप का रिफ्लेक्टर लगाया है, तो उन सारी अरेंजमेंट पे डिपेंड करता है कि हमारा लाइन फोकस आएगा या पॉइंट फोकस आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं लाइन फोकस की। तो लाइन फोकस के अंदर हम लोग पैराबोलिक टाइप कंसनट्रेटर या बोल सकते हो पैराबोलिक टाइप सरफेस का यूज करेंगे। तो जो हमारी solar radiation इंसिडेंट हो रही होती है वो इस पर्टिकुलर सरफेस पे, इस पर्टिकुलर पैराबोलिक सरफेस पे जब स्ट्राइक करेगी तो स्ट्राइक करने के बाद सारी की सारी solar radiation एक पर्टिकुलर लाइन के अलोंग पास होंगी, ठीक है। और उस पर्टिकुलर लाइन के अलोंग हम लोग माउंट कर देंगे ट्यूब जिसके अंदर लिक्विड फ्लो कर रहा होगा और टेम्परेचर राइज होगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स I think आपको इसका कंसेप्ट समझ में आ गया होगा कि लाइन फोकस के अंदर हम लोग पैराबोलिक सरफेस का यूज कर रहे हैं। और हाँ, यहाँ पे जो हमारी पैराबोलिक सरफेस होती है उसकी रिफ्लेक्टिविटी 100% होती है, या आप बोल सकते हो जो रो की वैल्यू होती है वो 1 होती है, ठीक है। तो फ्रेंड्स 100% का मतलब क्या हुआ कि जितनी भी solar radiation यहाँ पे इंसिडेंट हो रही होंगी वो डेफिनेटली रिफ्लेक्ट होगी ही होगी, ठीक है। तो I think ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अब एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट कि यहाँ पे जो एग्जिट टेम्परेचर होता है फ्लूइड का वो 100 से बढ़ के 600 डिग्री सेल्सियस तक जा सकता है, ठीक है। तो क्योंकि यहाँ पे 600 डिग्री सेल्सियस तक जा रहा है तो इस पर्टिकुलर टाइप के अरेंजमेंट को हम लोग मीडियम टेम्परेचर एप्लीकेशन में यूज करते हैं। सिमिलरली बात की जाए कंसंट्रेशन रेशियो की, तो वो कंसंट्रेशन रेशियो यहाँ पे 100 टाइम्स हो जाता है, 100 टाइम्स ऑफ जो हमारा flat plate collector था। तो देखिए फ्रेंड्स, इस पर्टिकुलर केस के अंदर जो हमें कंसंट्रेशन रेशियो मिलता है वो 100 होता है। तो इस 100 का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि 100 मीटर स्क्वायर एरिया पे जो solar radiation आ रहा था उस पर्टिकुलर solar radiation को हम लोग 1 मीटर स्क्वायर एरिया के अंदर फोकस कर सकते हैं, ठीक है। 100 मीटर स्क्वायर एरिया के अंदर जो भी solar radiation आ रहा है उसको हम लोग 1 मीटर स्क्वायर एरिया पे फोकस कर सकते हैं, ठीक है। तो आप खुद ही सोच सकते हो कि इतनी ढेर सारी एनर्जी को हम लोग इतने छोटे एरिया में कंसंट्रेट कर पा रहे होते हैं with the help of such arrangements, ठीक है। सिमिलरली बात की जाए पॉइंट फोकस की, तो पॉइंट फोकस का मतलब ही है कि जितनी भी solar radiation आ रही होंगी वो एक पर्टिकुलर पॉइंट पे फोकस हो रही होंगी। लास्ट केस के अंदर देखा था हमने कि एक पर्टिकुलर लाइन के अलॉन्ग फोकस हो रही थी, लेकिन यहाँ पे एक पर्टिकुलर पॉइंट पे ही फोकस होगी। तो क्योंकि यहाँ पे पॉइंट पे फोकस हो रहा होगा तो इसलिए जो टेम्परेचर राइज होगा वो कहीं ज़्यादा हाई होगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसीलिए इस पर्टिकुलर टाइप के अरेंजमेंट का यूज हम लोग करते हैं हाई टेम्परेचर या बोल सकते हो हाई पावर जनरेशन में, ठीक है। हाई टेम्परेचर एप्लीकेशन में कर सकते हैं या फिर हाई पावर एप्लीकेशन में।
और फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग पैराबोलाइड का यूज करते हैं। जैसा कि हमने देखा था लास्ट केस के अंदर पैराबोलिक सरफेस का हम लोग यूज कर रहे थे तो हमको लाइन फोकस मिल रहा था, लेकिन यहाँ पे हम लोग पैराबोलाइड सरफेस का यूज कर रहे हैं तो हमको पॉइंट फोकस मिल रहा है, ठीक है। सिमिलरली बात की जाए एफिशिएंसी की, तो यहाँ पे जो पैराबोलाइड की जो एफिशिएंसी निकल के आती है वो 80% होती है थ्योरेटिकल केस में, ठीक है। जो हम लोग ने फर्स्ट केस देखा था वहाँ पे 25% निकल के आ रही थी, और जो हमने सेकंड केस देखा लाइन फोकस वाला, वहाँ पे आपकी एफिशिएंसी अराउंड 50% निकल के आती है। आप देख पा रहे होगे यहाँ 50 मैंने लिखा हुआ है। सिमिलरली इस पर्टिकुलर पॉइंट फोकस के अंदर जो एफिशिएंसी प्लेट की निकल के आती है वो 80% ऑफ थ्योरेटिकल केस होती है, ठीक है। अब बात की जाए कंसंट्रेशन रेशियो की, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोग खुद ही सोच सकते हो, क्योंकि सारा का सारा रेडिएशन हम लोग एक पर्टिकुलर पॉइंट पे फोकस कर रहे हैं तो यहाँ पे कंसंट्रेशन रेशियो बहुत हाई होगा, ठीक है। तो उसकी वैल्यू होती है टेन की पावर फोर, मतलब है कि टेन की पावर फोर एरिया पे जो हमारा solar radiation इंसिडेंट हो रहा है उसको हम लोग वन मीटर स्क्वायर एरिया पे फोकस कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग खुद समझ सकते हो कि यहाँ पे जो टेम्परेचर जनरेशन हो रहा होगा वो कितना हाई होगा। टेन की पावर फोर मीटर स्क्वायर एरिया के अंदर जो solar radiation आ रहा है आप उसको वन मीटर स्क्वायर एरिया में फोकस कर सकते हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा जो पॉइंट फोकस और लाइन फोकस था वो फिनिश हो गया। लेकिन फ्रेंड्स एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये जो कंसंट्रेटिंग टाइप के अंदर मैंने पांच केसेस आपको बताए थे, parabolic trough collector, mirror strip collector, Fresnel lens collector, compound parabolic concentrator और flat plate with adjustable mirror. तो आप लोग इन पांच केसेस को अगर खुद से पढ़ सकते हो वेल एंड गुड, अगर आप लोग नहीं पढ़ते हो तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एरिया है। यहाँ से ऑलरेडी क्वेश्चन आया हुआ है इंजीनियरिंग सर्विसेज 2019 में, ठीक है, और इवन 2020 में भी एक क्वेश्चन यहाँ से आया हुआ है। तो फ्रेंड्स अगर आपको रिक्वायरमेंट है, अगर आप लोग खुद से पढ़ सकते हो वेल एंड गुड, अगर आपको रिक्वायरमेंट है तो आप लोग नीचे कमेंट करके मुझसे कह सकते हो, मैं इन पे लेक्चर बना दूंगा। होता क्या है कि मोस्ट ऑफ the aspirant चाह रहे हैं कि सिलेबस को जल्दी से जल्दी खत्म किया जाए। तो देखिए ये चीज़ करना बहुत आसान है, मैं आपके सामने से बहुत सारे टॉपिक स्किप कर सकता हूँ, इवन बहुत सारे कोचिंग इंस्टीट्यूशन के अंदर भी सारे टॉपिक को स्किप किया जाता है। फिर प्रॉब्लम क्या होती है, जब आप एग्जाम पेपर में जाओगे तो आपको लगेगा कि नए एरिया से क्वेश्चन आए हैं, लेकिन एक्चुअल में ये सारी चीज़ें कोरिलेटेड हैं। सिमिलरली फ्रेंड्स बात की जाए flat plate collector के एप्लीकेशन पार्ट की, तो वहां से भी क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है। तो अगर आप लोग स्किप करके सिलेबस जल्दी से जल्दी खत्म करना चाहोगे तो खत्म होना बहुत आसान है। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप लोग ये पर्टिकुलर टॉपिक जो मैंने आपको बताया उसको आप कवर करके नहीं जाते हो तो फिर नुकसान हो जाता है, एग्जाम पेपर में क्वेश्चन आएगा तो वो बनेगा नहीं, ठीक है। तो मैं आपको यही कहूँगा कि अगर आप लोग सारे टॉपिक पढ़ सकते हो वेल एंड गुड, अगर आपको रिक्वायरमेंट है तो आप लोग नीचे कमेंट करके बता सकते हो, फिर मैं आपको पूरा डिटेल वे में सारी चीज़ों को फिनिश कराऊंगा। हाँ, लेकिन उसमें थोड़ा टाइम लगेगा, आपको थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। लाइफ में ऑलरेडी बहुत टेंशन है, हम लोग दूर करेंगे मुस्कुरा के। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा। Thank you friends.